Number of compounds which give reaction with Hinsberg reagent. देखिए सिंपल सा एक आपका टेस्ट होता है जिसको आप बोलते हो हिंसबर्ग टेस्ट। अब ध्यान रखिएगा पहले हिंसबर्ग टेस्ट, ठीक है, वो basically primary, secondary and tertiary amines का टेस्ट होता है, ये ध्यान रखना अमाइंस, ठीक है। अब हिंसबर्ग टेस्ट के अंदर दो स्टेप आप बेसिकली फॉलो करते हो। For example primary, secondary and tertiary amines में ले रहा हूं तीन। तो पहले स्टेप में जो आप रिएक्शन करते हो, आप इसकी रिएक्शन करते हो हिंसबर्ग reagent के साथ। टेस्ट के अंदर Hinsberg reagent. Hinsberg reagent क्या होता है? Basically benzene sulfonyl chloride, okay, जिसका स्ट्रक्चर होता है ये, ओके। सो जब हिंसबर्ग रिएजेंट्स के साथ रिएक्शन होती है तो प्राइमरी अमाइंस व्हाइट पीपीटी बनाते हैं, सिमिलरली सेकेंडरी अमाइंस भी व्हाइट पीपीटी बनाते हैं, लेकिन टर्शियरी अमाइंस व्हाइट पीपीटी नहीं बनाते। यानी हिंसबर्ग reagent के साथ अगर आप बात कर रहे हो तो सिर्फ प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइंस ही रिएक्शन करते हैं, टर्शियरी भी नहीं करते, ठीक है। उसके बाद आगे क्या होता है हिंसबर्ग टेस्ट में कि केओएच करते हैं तो व्हाइट पीपीटी ये डिसॉल्व हो जाता है, इसमें सेकेंडरी वाला डज not dissolve. अब इसमें तो पीपीटी नहीं बनाता, ये तो बात ही नहीं होती। लेकिन क्वेश्चन ने पूछा है हिंसबर्ग reagent के साथ साथ कौन सा रिएक्शन दे देगा, तो प्राइमरी अमाइन और सेकेंडरी अमाइन दोनों दे देंगे, समझ में आया? तो इस तरह से आपको बस ये पता करना है कि अब इसमें प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन कौन से है, ठीक है। अमाइंस की बात कर रहा हूं। ये हो गया diazonium chloride, benzene diazonium chloride, ये तो देगा ही नहीं, अमाइन नहीं है। ये अमाइड हो गया, ये भी नहीं देगा। ये हो गया प्राइमरी अमाइन हो गया एरोमेटिक। क्यों? देखिए एन की तीन वैलेंसीज होती है, एक कार्बन से जुड़ा है बाकी दो एच, तो ये हो गया प्राइमरी। दो कार्बन से जुड़ा है एक एच, ये हो गया सेकेंडरी। और एन अगर ये तीनों कार्बन से ही जुड़ा है तो हो गया टर्शियरी। तो एन इसमें दो एच है, एक कार्बन से जुड़ा है तो यानी प्राइमरी हो गया, तो ये दे देगा। ये एन इस कार्बन से, ये भी कार्बन, ये भी कार्बन, तो ये नहीं देगा, टर्शियरी है। ये वाला अगर आप देखोगे तो एन एक एच है, एक कार्बन और ये एक कार्बन, तो यानी सेकेंडरी, ये भी दे देगा, ठीक है। सिमिलरली ये टर्शियरी है, ये नहीं देगा, ये प्राइमरी है, ये दे देगा, ये एक एच है, दो कार्बन सेकेंडरी, ये भी दे देगा, ये नहीं देगा। ये प्राइमरी अमाइन, ये क्यों नहीं देगा गाइस? क्योंकि ये तो अमाइन ही नहीं है ना, ये प्राइमरी अमाइन है तो ये भी दे देगा, और ये अमाइड है, पर अमाइन नहीं है, अमाइड है, तो ये भी नहीं देगा। तो जो फिलहाल आपका जो करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, एक तो ये one two three four and five, ठीक है। तो जो करेक्ट आंसर क्या हो गया इसमें फाइव, तो टोटल फाइव है इसमें बेसिकली जो आपके हिंसबर्ग रिएजेंट्स के साथ रिएक्शन कर लेंगे, ठीक है।